शिव और प्रियंका की परफॉर्मेंस के बाद आखिरकार एकता ने क्या कह दिया था प्रियंका के कान में जाते जाते क्या बोलकर गई थी एकता? इस बात को लेकर अब लगातार सोशल मीडिया पर कई दावे किए जा रहे हैं। लेकिन क्या है इन दावों का सच और आखिरकार एकता ने प्रियंका को गले लगाकर क्या कहा था, हम आपको बताएँगे TV Dhamaka पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जानते ही हैं कि Ekta kapoor को प्रियंका की एक्टिंग काफ़ी अच्छी लगी। हालाँकि एकता ने जो ऑडिशंस दिए उसमें उन्होंने निमृत को चूज़ किया, लेकिन प्रियंका और शिव ने जिस तरीके से परफॉर्म किया था काफ़ी शानदार था। जाते जाते एकता जो है प्रियंका को ना सिर्फ उसने गले लगाया बल्कि उसके कान में भी कुछ कहते हुए गई थी। तो एकता ने प्रियंका को ये बात साफ कही थी कि बाहर आकर तुम मुझसे बात करना, मैं तुम्हें ज़रूर फ़ोन करूँगी। तो अब एक बात तो साफ है कि प्रियंका और शिव के बीच में जो सीन हुआ था उसको देखने के बाद एकता प्रियंका की परफॉर्मेंस से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस थी। जाते जाते वो प्रियंका को इस बात का हिंट दे गई कि वो उनके साथ काम करना चाहती हैं। तो क्या ये देखना वाकई में काफ़ी दिलचस्प होगा कि बाहर आने के बाद प्रियंका को एकता के साथ काम मिलता है। हम आपको बता दें कि ये खबर सामने आई है कि प्रियंका सलमान खान के प्रोडक्शन में काम करेंगी और उनका को एक्टर कोई और नहीं बल्कि सलमान खान के बॉडीगार्ड शेरा का बेटा अबीर होगा। तो आप लोगों को क्या लगता है कि क्या एकता प्रियंका को नागिन ऑफर करेंगी या फिर प्रियंका सलमान के प्रोडक्शन हाउस में काम करेंगी? आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं।